Hello and welcome to the studio traders. Infosys को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं 1509.35 से। इस ट्रेड को हमने शॉर्ट साइड की तरफ एग्जीक्यूट किया है। कल हमने एक ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था टाइटन के अंदर, मार्केट साइडवे रही, 10,000 के आसपास का उसने हमें प्रॉफिट दिखाया, जो कि अपने टेलीग्राम पर हम लगातार अपडेट कर रहे थे। एंड इसके बाद में जो प्रॉफिट हमने उसके अंदर बुक किया है तो 6,000 के अराउंड कुछ प्रॉफिट बुक हुआ था, क्योंकि जो एक्चुअल टारगेट था प्राइस वहाँ तक नहीं गया और उससे पहले हमको निकलना पड़ा। इस वीक में स्टार्टिंग के 2 डेज में हमें कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया, कोई ट्रेड मिला ही नहीं। मंडे को भी कोई ट्रेड हमें नहीं मिला एंड ट्यूसडे को सीमेंस को हम देखते थे ट्रेड करने के लिए, बट सीमेंस के अंदर जो हमारा व्यू था वो बाई साइड का था, तो, अ, ट्यूसडे को भी हमें कोई ट्रेड नहीं मिला। एंड वेडनेसडे को एग्जैक्ट सीमेंस के अंदर जो हमारा व्यू था बाई साइड की तरफ, तो सीमेंस ने हमें बाई साइड में एंट्री थी। पूरे वीक में वही एक अच्छा ट्रेड था जो कि हमको मिला। कल हमने टाइटन को ट्रेड किया तो 6000 के अराउंड कुछ प्रॉफिट लेकर के निकले। एक्चुअल टारगेट हमें उसके अंदर भी नहीं मिला और आज इन्फी को ट्रेड कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा चांस है मार्केट की जो कंडीशन इस वक्त की चल रही है, अगर आज भी मार्केट साइडवे हो जाती तो कुछ भी हमको इसके अंदर लाइक बोल सकते हैं कि शॉक नहीं लगेगा <laughs> क्योंकि मार्केट ही सही नहीं, पूरे वीक में सिर्फ एक दिन हमें ट्रेड करने को मिला था, वो भी लकीली एक अच्छा प्रॉफिट हमने उसके अंदर अचीव कर लिया था। तो वही मेरा इस पूरे वीक का ट्रेड ऑफ द वीक हम उसको बोलेंगे। आज हम, अ, इन्फोसिस को ट्रेड कर रहे हैं, इसके अंदर एक्चुअल टारगेट्स हमने अपने लगा रखे हैं 1478.80 के हमारे टारगेट्स हैं। डे टाइम फ्रेम पर इन्फोसिस के अंदर एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ हुई थी, फोर्थ ऑफ जुलाई की एक कैंडल है। डे टाइम फ्रेम पर जब आप इसको देखोगे फोर्थ ऑफ जुलाई का जस्ट हम यहाँ पर हाई मार्क करेंगे। देखिए ये सारे टूल्स कहाँ चले गए, इसको फिर से रिफ्रेश करना पड़ेगा। ठीक है, आ गए। अब देखिए डे टाइम फ्रेम पर जाते हैं, फोर्थ ऑफ जुलाई की कैंडल का हम हाई मार्क करें। अब यह हुआ क्या है, अच्छा इसके पहले भी जब आप देखोगे तो मार्केट ने यहाँ पर अपनी एक क्लोजिंग दी थी, लाइक हमारी ये जो ग्रीन वाली कैंडल अपनी थर्टींथ ऑफ मई की कैंडल, प्राइस जब इसके ऊपर क्लोजिंग कर रहा है हमारे लेवल के ऊपर, आप इस वाली लाइन को देखिएगा, प्राइस जब इस वाले लेवल के ऊपर क्लोजिंग कर रहा है तो अप साइड की तरफ जाने की जो इसकी स्ट्रेंथ है वो कमजोर नजर आ रही है। देखिए यहाँ पर तो क्लोजिंग कर दी मार्केट ने, बट इसके बाद अप से डाउन साइड की तरफ देखिए कितना बड़ा एक रिजेक्शन दिखाया है मार्केट ने। अगेन प्राइस हमारा हमारे लेवल के अंदर ही आकर के ट्रेड कर रहा है, क्लोजिंग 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 क्लोजिंग, और इसके बाद में डंप हो गई मार्केट, बहुत स्पीड से नीचे की तरफ गिरी है। अब कल के दिन क्या हुआ है, मार्केट अगेन अपने लेवल अपनी रेंज के पास जाने की इसने कोशिश की और आज भी जो इसने रिजेक्शन लिया है ना, सेम हमारे इसी पॉइंट से रिजेक्शन लिया है। ये तो प्रीवियस डाटा हो गया। और आज का देखिए फिफ्थ ऑफ जुलाई की जो कैंडल, जिस कैंडल की बात हम आपसे कर रहे थे, फिफ्थ ऑफ जुलाई में क्या हुआ, यहां पर प्राइस ने अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की बट प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया और यहां से नीचे की तरफ गिर गया। और अप में जहां से प्राइस नीचे की तरफ गिरा है 1515.50, वो भी अपना डे टाइम फ्रेम का ही एक लेवल है ना, यहां से मार्केट नीचे की तरफ गिरी है, मतलब कि प्राइस पूरी तरह से हमको जो लग रहा है वीक नजर आ रहा है। अब यहां से अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो 1515 के ऊपर जाकर के इसको अपने रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट हमें शो करने होंगे और प्राइस को सस्टेन होना होगा विद volume. अगर आपको बाई साइड की तरफ कोई अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हमेशा जस्ट उसका अपोजिट सोचिए।
सेलिंग करना तो प्राइस अगर अप साइड में जाएगा तो कौन कौन से वो सिम्टम्स दिखा सकता है, निफ्टी फिफ्टी के क्या मूव्स हो सकते हैं, या फिर आपके सेक्टर के कौन कौन से लेवल्स निकल करके आ रहे हैं जिसके ऊपर आपका जो सेक्टर है उसका प्राइस सस्टेन कर रहा है। ये सारी चीज़ें देख करके यहाँ पर कोई भी हमको सिम्टम्स ऐसे नजर नहीं आ रहे कि जिस दिशा में हम ट्रेड करना चाह रहे हो मार्केट उसके अपोजिट साइड में जाने की कोशिश कर रही है। कैसे? फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर है। इन सभी लाइन्स को याद रखिएगा। प्राइस ने रिजेक्शन कहाँ से लिया? अप से डाउन साइड। क्या हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे? नहीं। इन दोनों लाइन्स को देखे रहे क्योंकि जो हमने अपनी एंट्री ली one one five zero nine point three five पर अपनी एंट्री है और ये अप साइड की जो लाइन है वो डे टाइम फ्रेम का लेवल है, फोर्थ ऑफ जुलाई की कैंडल का हाई। इसने रिजेक्शन कहाँ से दिखाया है हमको? इस वाले एक पॉइंट से। इसके बाद में प्राइस नीचे की तरफ, क्या हमें ट्रेड एग्जीक्यूट कर देना चाहिए? नहीं। प्राइस देखिए अगेन हमारे पॉइंट्स तक पहुंचा, मतलब फोर्थ ऑफ जुलाई की कैंडल की रेंज में आया। अब यहाँ से भी अगर मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है तो उसे क्या करना होगा? रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट, स्विंग्स के ब्रेकआउट, और अगेन प्राइस अपसाइड की तरफ जाए वन फाइव वन फाइव के ऊपर जाकर के क्लोजिंग कर दे और हमें कंफर्मेशन दे तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। ऐसा तो कुछ हो नहीं रहा है। और प्राइस क्या कर रहा है? सीधे अपने लोस को ब्रेक कर रहा है। अब जो इसके अंदर हमने अपने स्टॉप लॉस लगाए वो one five one five point five zero के स्टॉप लॉस है। अगर प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना है तो ये स्टॉप लॉस ले लेगा, और अगर प्राइस को अपसाइड की तरफ नहीं जाना है तो प्राइस हमारा स्टॉप लॉस नहीं लेगा और ये नीचे की तरफ गिर सकता है। डाउन साइड की तरफ चूंकि हमारे जो टारगेट्स होंगे वो one five seven eight point eight zero के टारगेट्स हैं। टारगेट्स क्यों? डे टाइम फ्रेम पर देखिए एक बार, ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं आपको मिलेंगे। अब प्राइस अगर हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर आए तो बहुत ज़्यादा चांस है कि नीचे की तरफ अगर इसको आना है तो वो आ जाएगा और गिर सकता है, हमें मूव दिखा सकता है। तो इसी एक उम्मीद के साथ हम अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट करें। उम्मीद इन द सेंस कि यही अपनी एनालिसिस है आज की। तो अगर प्राइस को स्टॉप लॉस लेना तो स्टॉप लॉस ले सकता है, और अगर साइडवे होना है तो साइडवे होकर साइडवे हो जाए। बट ओवरऑल जो अपनी एनालिसिस थी वो हमने आप लोगों के साथ शेयर किया। सो थैंक्स एंड अभी देखते हैं इसके अंदर देखिए अपना जो प्रॉफिट चल रहा है एट थाउजेंड एट हंड्रेड <laughs> एट थाउजेंड नहीं, eight hundred fifty eight point nine zero के आसपास का अपना प्रॉफिट चल रहा है। अब पंद्रह सौ रुपये का स्टॉक है, देखिए इसकी फाइव हंड्रेड क्वान्टिटीज़ हैं, आप देख पा रहे हैं दो रुपये का भी मूव मुश्किल लग रहा है आज। चलने देंगे स्टॉक को। मार्केट जब साइड हुए तो पूरा वीक हमारा ऐसा ही साइड वे गया है। तो इस वीक में अगर आपके स्टॉप लॉस गए हो या लगे कि नहीं इस वीक तो बड़ा नुकसान हो, तो बिल्कुल भी इसके ऊपर परेशान मत होइएगा। हमेशा हम बोलते हैं ना कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करिए मनी मैनेजमेंट के साथ करिए। गैम्बलर वाली जो अप्रोच होती है अगर उसके साथ आप काम करो, गैम्बलर वाली अप्रोच से मेरा मतलब क्या होता है, आज आपने रिस्क ले लिया हंड्रेड रुपीज़ का, कल एकदम से मन हो गया एग्रेशन में आकर के हमने थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क ले लिया, फिर पाँच सौ रुपये का रिस्क कर दिया, फिर हमने फिफ्टीन हंड्रेड का रिस्क कर दिया, फिर बीस रुपये का रिस्क कर दिया, फिर हम वन क्वांटिटी के साथ काम कर रहे हैं। ऐसा थोड़ी ना होगा। जो करना है फिक्स कर दीजिए, फिफ्टी तो फिफ्टी, फाइव हंड्रेड तो फाइव हंड्रेड, टेन थाउजेंड तो टेन थाउजेंड फिक्स। एग्रेशन में आकर के कोई काम नहीं करना है। जो भी रूल आपके प्री डिफाइंड नहीं है उसको अप्लाई नहीं करना है। मार्केट में वही करना है जो पहले से डिसाइड आपने कर रखा है। कुछ नया करना है, मार्केट को क्लोज होने दो, शाम को बैठ करके उसका प्लान बनाओ और नेक्स्ट डे उसको अप्लाई करो। इसके अलावा अगर आप कुछ करने की कोशिश करोगे ना, यकीन मानो लॉस के सिवा कुछ नहीं होगा। ट्रेड को यहाँ पर चलने देते, थोड़ा बहुत प्रॉफिट देखिए यहाँ पर इंक्रीज हुआ है अपना वन थाउजेंड के अराउंड आ चुका है। लग रहा है कि वन थाउजेंड भी प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो रहा है इस तरह की मार्केट में।
जाने दीजिए, निफ्टी banknifty के तो हाल और भी ज़्यादा ख़राब है जो लोग डेरिवेटिव ट्रेड कर रहे हैं। बहुत लोगों में क्रेज़ है ऑप्शन बाइंग ऑप्शन बाइंग, इतना ज़्यादा लोग नुकसान करें जिसका कोई जवाब नहीं। लेकिन लोगों को लगता है कि ऑप्शन ट्रेड करेंगे तो हम बहुत बड़े बिजनेसमैन बन जाएंगे, हम बहुत पैसे वाले बन जाएंगे। अरे ऑप्शन को भी ट्रेड करने के लिए एक पर्टिकुलर एक लेवल पर होना चाहिए। सिर्फ ऐसा नहीं कि आपको रेड और ग्रीन कैंडल देख ली और आप ऑप्शन ट्रेड करने पहुंच गए। हम भी ऑप्शन ट्रेड करते हैं, लेकिन अपॉर्चुनिटी के साथ कभी-कभी हम ऑप्शंस को ट्रेड कर देते हैं। आने वाले टाइम में हम भी ऑप्शन ट्रेड करेंगे, लेकिन एक प्रैक्टिस हमें चाहिए ही होगी। कम से कम अपने माइंड के ऊपर एक बोल सकते हैं कि कंट्रोल हो। स्टॉक में तो चलिए ठीक है, कितना लॉस हो जाएगा आपका, थाउजेंड क्वांटिटी मार दो या फाइव हंड्रेड क्वांटिटीज मार दो, बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो कितना, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार का लॉस। ऑप्शन में क्या होगा, दस दस हज़ार रुपए के लॉस एक एक दिन में करते हैं लोग। वहां पर कभी भी आपका रिस्क मैनेज ही नहीं हो सकता, इम्पॉसिबल है। सबसे पहले कंडीशन रिस्क मैनेजमेंट में मास्टर बनिए। चार्ट रीडिंग और technical analysis तो बहुत बाद में आती है। तो जिनको भी बुखार होता है ना कि option, option buying, option selling, option buying, option selling, option seller हमेशा पैसे बनाता है, तो ऑप्शन सेल भी कर करके लोग बैठ जाते हैं। क्या ऐसा होता है ऑप्शन सेल करके बैठिए आप, कितने रुपए मिल सकते हैं? पचास रुपए का कोई स्ट्राइक प्राइस है, ढाई सौ रुपए का कोई स्ट्राइक प्राइस आपने उठा करके शॉर्ट मार दिया तो कितने रुपए मिल सकते हैं? ढाई सौ रुपए मिल जाएंगे अगर वो जीरो हो गया। और अगर कहीं वो अपसाइड की तरफ भागा तो ये भी तो पॉसिबिलिटीज है कि ढाई सौ रुपए का आपका स्ट्राइक प्राइस आपका चला जाए बिल्कुल पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपए पर, तो क्या होगा? मिलने को है ढाई सौ रुपये और जाएंगे कितनी जेब से आपके हज़ार पंद्रह सौ रुपये। ये पॉसिबिलिटीज हैं। देखिए, ये नहीं कि कोई नेगेटिविटी आपसे डिस्कस कर रहे हैं ऑप्शंस को लेकर के, जस्ट जो सेंस है मेरा कहने का कि ऑप्शन भी अगर ट्रेड करना है ना तो मास्टर करिए पहले अपने मनी मैनेजमेंट की तरफ। बिल्कुल भी हमारा ये इंडिकेशन नहीं है कि ऑप्शंस बहुत बेकार चीज़ होती है, नहीं, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन एक लेवल पर आ जाने के बाद में देखा देखी किसी को भी कि वो पाँच लाख, बीस लाख, पंद्रह लाख का वो प्रॉफिट कर रहा है तो चलो हम भी कर लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच कर रहे हैं बातों को हम। चलिए, आप खुद समझदार हो, ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हो। हम लोग ओपन करने जा रहे थे निफ्टी का चार्ट, देखिए है ना, क्या मार्केट का मूव हो रहा है, क्या मूव हो रहा है। आप करो ऑप्शन बाइंग, आपका जो स्पॉट का प्राइस है वो तो अपसाइड की तरफ चलता चला जा रहा है, लेकिन ऑप्शंस में आपका जो स्ट्राइक प्राइस है ना वो मूव ही नहीं करेगा, वो लॉस ही देगा। और अगर गलती से कहीं रेड कैंडल्स फॉर्म हो गए तो, तो गया वो। देखिए लास्ट पूरे वीक के मोमेंटम आपको ऐसे देखेंगे, प्राइस ऊपर ऊपर एकदम से नीचे, फिर से मार्केट ही साइड में। तो इस तरह की तो मार्केट चल रही है, जा ऊपर रही है, लेकिन देखिए कितनी स्पीड से ये गिर रही है नीचे। फिर से आज गैप अप ओपनिंग इसने दे दी, हो सकता है फिर या तो गिर जाए नीचे की दिशा में या साइडवेज पड़ी रहे, तो यही होगा। अभी क्या क्या प्रॉफिट है अपना, लीजिए सिक्स हंड्रेड पर <laughs> हम लोग फिर से आ गए। जाने दीजिए, स्टॉप लॉस अपना लगा हुआ है, कोई बड़ा मोमेंटम होता है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। पूरे दिन साइडवे मार्केट के अंदर रुकने के बाद में अब हम यहाँ से बाहर <laughs> बाहर निकलते हैं। इस वक्त का जो अपना लॉस चल रहा है नाइन हंड्रेड के अराउंड लॉस चल रहा है, फाइव हंड्रेड हो गया। करो शॉर्ट सेलिंग, स्टॉप लॉस लगेंगे ना, कहाँ पर आप स्टॉप लॉस लगाओगे, सारे स्टॉप लॉस ले गए।
ये लीजिए सारे स्टॉप लॉस के। स्टॉप लॉस लेने के बाद में फिर ये नीचे गिरेगा, ये कहीं नहीं जाने वाला। एक काम करते हैं, बाहर निकलते हैं क्योंकि तीन बजकर सात या फिर नौ मिनट पर ऑर्डर स्क्वायर ऑफ हो जाता है और उसकी फिर अलग से पेनल्टी देनी पड़ेगी। सबसे पहले ऑर्डर बुक में, या फिर देखते हैं यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल करते हैं। तो thirteen hundred order book cancel cancel, order book से स्टॉप लॉस ऑर्डर हमने कैंसिल किया, पोजीशन बुक में आ गए। सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ का लॉस चल रहा है। प्राइस जो इस वक्त का है हमारा फिफ्टीन ट्वेल्व सिक्सटी पैसा, फिफ्टीन थर्टी, और प्राइस क्या चल रहा है थर्टीन फिफ्टी, ओके फोर्टी, ओके लीजिए सारे ऑर्डर्स निकल गए हमारे। नाइनटीन हंड्रेड एटी टू, अरे जल्दी से ओके रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। Nineteen hundred eighty two rupees and thirty five पैसा, profit book sorry <laughs> loss book, हम बाहर यहाँ से। ओके, तो आज का ट्रेड हमारे यहीं पर ख़त्म होता है। जो अपनी एनालिसिस थी कि प्राइस सिर्फ इन्फी ही एक ऐसा स्टॉक है जो कि साइडवे रहा। बाकी अगर आईटी सेक्टर में आप विप्रो को देखोगे तो देखिए विप्रो को ओपन करते हैं, विप्रो के अंदर अच्छा डाउन मूव आया। ये वाला जो लेवल है अपना, यहाँ से हम इसको ट्रेड कर सकते थे, लेकिन नहीं, हमें ट्रेड आज जो करना था इन्फी को करना था। अब जो हम लोग मिलेंगे मंडे को, और हाँ सैटरडे या फिर संडे को कुछ एक वीडियो अगर हो सकेगा तो एजुकेशनल कंटेंट्स लाइक कुछ एक सिस्टम हम आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और कमेंट्स जरूर कीजिएगा, बिकॉज इससे हमें थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है एंड वीडियोज़ भी और लोगों तक पहुँचता है। Thanks and we will meet again.